नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, साल 2020 का आखिरी सूर्य ग्रहण 14 दिसंबर सोमवार को पड़ने वाला है। ऐसे में 14 दिसंबर को अमावस्या भी रहने वाली है और इस दिन लगने वाला ग्रह बहुत ही खास रहने वाला है, बहुत ही भयानक और बहुत ही लंबा रहने वाला है। ऐसे में इसका सूतक काल और इसका सही समय क्या रहने वाला है और इस समय आपको कौन सी महत्वपूर्ण सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि ग्रहण लगने पर ही मनुष्य के जीवन में अच्छे और बुरे दोनों परिणामों की प्राप्ति होती है। वहीं खगोलीय घटना भी होती है, कई सारे भूकंप, प्राकृतिक आपदाएं भी ग्रहण के आते आते ही हो जाती हैं। ऐसे में यह ग्रहण आपके जीवन में कौन से ऐसे शुभ समाचार या अशुभ समाचारों की प्राप्ति करवाने वाला है, आपको कौन सी महत्वपूर्ण सावधानी इस ग्रहण के दौरान बरतनी आवश्यक हो सकती है, इस ग्रहण का असर आपके दैनिक दिनचर्या पर क्या पड़ेगा, इसके साथ ही इसका सही समय सूतक काल, और अगर आपको भी अपने शहर का सही समय जानना है तो आप अपने शहर का नाम कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें, जिले का नाम भी आप लिख सकते हैं। आपको बताना चाहेंगे कि भारतीय रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय समय अनुसार के अनुसार 14 दिसंबर को लगने वाला ग्रहण बहुत ही खास और भयानक और महत्वपूर्ण रहने वाला है। यह ग्रहण भारत सहित कई अन्य देशों में देखा जा सकता है, जैसे दक्षिण अमेरिका, दक्षिण अफ्रीका और प्रशांत महासागर के कुछ महत्वपूर्ण इलाकों में देखा जा सकता है। वहीं ग्रहण लगते ही गर्भवती महिलाओं को भी विशेष सावधानी बरतने की जरूरत रह सकती है। मित्रों, साल का आखिरी सूर्य ग्रहण होने के कारण जीवन में कई प्रकार के अच्छे और बुरे परिणामों की प्राप्ति भी करवाने वाला है। वहीं भारतीय समय अनुसार आपको बताना चाहेंगे, आप वीडियो को पूरा देखें, उससे पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि आपको रोजाना ऐसे ही राशिफल समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। वैसे तो ग्रहण एक आम खगोलीय घटना है जिसका इंसानी जीवन पर खास महत्व होता है। वहीं ज्योतिष गणना के अनुसार यह काफी महत्वपूर्ण होता है। आपके बार ग्रहण का असर राशियों और लोगों के भविष्य पर पड़ता है। वैसे में भारत में यह ग्रहण दिखाई नहीं देने वाला आपको, परंतु फिर भी इस ग्रहण के अनुसार आपको 14 दिसंबर के शाम सात बजकर तीन मिनट से यह ग्रहण शुरू होगा। वहीं रात्रि के बारह बजकर तेईस मिनट पर यह ग्रहण समाप्त होने वाला है। यह ग्रहण करीब पांच घंटे से ज्यादा लंबे वक्त का हो सकता है। वहीं 14 दिसंबर को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण आपके जीवन में बहुत बड़ा इफेक्ट लाने वाला है, बहुत महत्वपूर्ण जानकारियों को आपके साथ शेयर करने वाला है। आपको बताना चाहेंगे कि गर्भवती महिलाओं को सुई कैंची इत्यादि का इस्तेमाल करने से बचने का प्रयास करने होंगे। आपके जीवन में यह सूर्य ग्रहण वृश्चिक राशि में लगने वाला है। वैसे में आपको बताना चाहेंगे कि इस सूर्य ग्रहण में चार चंद्र और दो सूर्य ग्रहण शामिल होंगे। वहीं आपके जीवन में इसका असर भी देखा जा सकता है। मित्रों, अगर आपको आपको सारी की सारी जानकारियां बता दी जाएंगी।